हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम सर में। बात करने वाले अपना जो आज का मुकाबला रहेगा प्रो कबड्डी लीग का, Jaipur Pink Panther versus UP Yoddhas के बीच में। अब क्या कुछ इस मैच के रिलेटेड यहाँ से प्लेइंग सेवन रहती है, क्या आज के लिए जो है इम्पोर्टेंट प्लेयर्स निकल कर आते हैं, कौन किस पर भारी पड़ सकता है, क्या पोजीशन पर खेलेगा, सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से वो भी कर लो, और हाँ Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो फटाफट से जाके ज्वाइन कर लो Telegram Channel को भी। बाकी बात करते हैं ज़रा अपने मैच की। आठ बजे होगी इस मैच की हेडलाइन, कोलकाता में खेला जाएगा। एज सच किसी भी टीम का होम ग्राउंड तो देखो है नहीं। वहीं पर अगर मैं बात करूं जयपुर पिंक पैंथर्स की टेबल स्टैंडिंग्स की, तो वह बहुत बढ़िया पोजीशन में सेकंड टेबल सेकंड पोजीशन पर ही है टेबल में अभी के लिए। उन्नीस में से तेरह मैचेस जीत चुके हैं, तीन हारे हैं, तीन टाई रहे हैं। पिछले पाँच मैचेस में सब कुछ देख लिया है, पिछले पाँच में तीन तो इन्होंने विन किए, एक मैच टाई रहा है, एक मैच हारे हैं। और वहीं पर यूपी योद्धास की बात करूं तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब परफॉर्मेंस है यूपी योद्धास का। उन्नीस में से अब तक सिर्फ चार ही मैचें जीत पाए, ठीक है, तो बहुत अच्छी पोजीशन में तो है नहीं। उन्नीस में से सिर्फ चार जीते हैं, चौदह मैचेस हारे हैं, एक मैच ऐसा है जो टाई है, माइनस सेवेंटी का पॉइंट डिफरेंस है इनका, ठीक है। और बाकी पिछले पांच मैचेस में चार हारे हैं और मुश्किल से भाई एक ही मैच जीता, तो बहुत अच्छी फॉर्म में तो यहाँ से है नहीं। तो विनर तो मैं बोलूँगा आपको अभी से कहीं ना कहीं आप अंदाज़ा लगाकर चल पा रहे होंगे कौन बन सकता है। अब आते हैं ज़रा यहाँ से यूपी योद्धास की जो स्टार्टिंग सेवन रह सकते हैं, तो उसमें आपको महिपाल जो है यहाँ से देखने को मिल जाएगा, जिसमें अगर इनकी बात करूँ मैं तो रिसेंट फॉर्म में तो भाई यहाँ से ग्यारह जो है निकाल रखे हैं, ग्यारह पॉइंट इनके रिसेंट में, उससे पहले चार रेड पॉइंट्स थे, उससे पहले चार रेड और साथ में एक टैकल निकाला है महिपाल ने। बाकी उसके बाद में आशु सिंह आपको देखने को मिल जाता है यहाँ से, ठीक है, जिसमें दो टैकल है, फिर तीन टैकल है और फिर उसके बाद में यहाँ से दो रेड पॉइंट्स है। टैकल इस मैच में इनका नहीं आया था, साथ में इस तीन टैकल पॉइंट में एक सुपर टैकल भी था। बाकी अगर हम बात करें हरेंद्र कुमार की लेफ्ट कवर पर, तो तीन यहाँ से टैकल पॉइंट है, जीरो टैकल, और उसके बाद में पिछले मैच में छः टैकल पॉइंट्स हैं। तो भाई कवर्स तो बोल सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है कवर्स की तरफ से। उसके बाद में शिवम है, सात रेड, एक रेड पॉइंट है, जीरो रेड और उसके बाद में एक टैकल पॉइंट था इनका। बाकी अगर बात करें गगना गावड़ा की, छः रेड, छः रेड पॉइंट, सात रेड पॉइंट है। तो बोल सकते हैं कि थोड़ी सी अगर जो दिक्कत है वो यहाँ से रेडिंग डिपार्टमेंट में ही है, बहुत ज़्यादा कोई अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, वो थोड़ा एवरेज है और टीम भी इसी वजह से बहुत ख़राब खेल रही है। बट कवर्स यहाँ पर बेहतर करते हुए दिख रहे हैं। अब बात करते हैं ज़रा कॉर्नर्स की, तो कॉर्नर्स का हाल यहाँ से फ़िलहाल बुरा है पिछले दो मैच में। सुमित पिछले मैच में सात अटैम्प्ट्स किए थे इन्होंने, लेफ्ट कॉर्नर में सात अटेम्प्ट किए इन्होंने, बट एक में भी सक्सेसफुल रहे नहीं और ज़ीरो टैकल पॉइंट इनके नाम थे। और उसके पहले भी इनका सिर्फ एक ही टैकल पॉइंट था। उससे पहले डेफिनेटली भाई अच्छा किया था, सात टैकल पॉइंट्स निकाले थे। और अगर हम राइट कॉर्नर की बात करें जहां पर हितेश खेल रहे हैं, पिछला मैच तो इनका भी खराब ही रहा था, उससे पहले तीन टैकल और उससे पहले यहाँ से दो टैकल पॉइंट इनके नाम ज़रूर थे। तो ये है स्टार्टिंग सेवन जो यूपी योद्धास की तरफ से, जिसमें कि महिपाल एक डिसेंट ऑप्शन बनते हैं, पिछला मैच सुपर टेन लगा कर आए हैं। कवर्स में आशु सिंह डिसेंट है, हरिंदर कुमार I think यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। उसके बाद में शिवम है और शिवम चौधरी एंड यहाँ से गगन गावड़ा रहेंगे।
डिसेंट ऑप्शंस। अब देखते हैं सामने भाई इनको रोकने के लिए कौन है। अगर बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हुआ तो लेने का फ़ायदा बनेगा नहीं, बट हाँ अगर कोई है डिसेंट प्लेयर तो फिर ले सकते हैं इनको। आ, बाकी उसके बाद में हितेश है और सुमित है, जिसमें कि सुमित डेफिनेटली एक बहुत बढ़िया चॉइस बनते हैं, रेस्पेक्टिव के पिछले दो मैच में वो फ्लॉप भी हुए हैं। आ, बाकी अगर बात की जाए इनके सब्स्टिट्यूट प्लेयर की, सैमुअल वफूला है, जो मैचेस खेले हैं उसमें तो ज़्यादा चले नहीं है, सब में जीरो जीरो ही पॉइंट्स है। उसके बाद में ऑलराउंडर है और ये किरण मगर है जो कि लेफ्ट कॉर्नर खेलते हैं, एक टैकल दो टैकल पॉइंट जीरो और उससे पहले भी यहाँ से जीरो टैकल पॉइंट थे इनके नाम। फिर यहाँ से नितेश कुमार है, एक टैकल पिछले मैच में, फिर दो टैकल पॉइंट है, फिर जीरो और फिर यहाँ से एक टैकल पॉइंट है। तो डिसेंट है, जितना मौका मिला है उतना तो कुछ करके यहाँ से दिखाया ही है। राइट कॉर्नर पर ये खेलते हुए दिख जाता है। शुरुआत में अच्छी फॉर्म में थे बट अभी थोड़ा डिप डाउन हो गया है। आ, बाकी अनिल कुमार की बात की जाए एज अ रेडर दो रेड एक टैकल पॉइंट है और यहाँ पर चार रेड साथ में एक टैकल पॉइंट आपको देखने को मिलता है। बाकी गुरदीप है आ, जिनका परफॉर्मेंस भी बोल सकते हैं कि शुरुआत तो बहुत अच्छी थी बट अभी हाल फिलहाल पिछले चार मैचेस ज़्यादा अच्छे हैं नहीं जब खेल रहे थे तो लेफ्ट कवर पर है, सब शूट में ही मिलेंगे। उसके बाद में गुलवीर है, यहाँ से दो मैच में दो टैकल पॉइंट इनके नाम है। और नितिन पनवार की बात करूँ तो भाई यहाँ से एक रेड दो टैकल दो टैकल और उससे पहले दो टैकल एक रेड पॉइंट है। राइट कवर पर ये खेलते हैं, चांस कम है हालांकि यहाँ से आशु सिंह को रिप्लेस करने के, बट हो सकता है कर भी दे, ठीक है। आ, बाकी अगर बात की जाए इनके रेस्ट ऑफ the squad की, उसमें विजय मलिक है, प्रदीप नरवाल है, हेलविक वांजाला, सुरेंद्र गिल, सभी बैठे हैं अभी बाहर क्योंकि टीम आ, का कोई चांस नहीं है यहाँ से क्वालिफाई करने का। तो भाई अभी जो है पुराना नई खिलाड़ी जो है टीम में सबको मौका दिया जा रहा है। आ, बाकी इन तीनों के बारे में ज़रूर जानते हो, विजय मलिक, प्रदीप नरवाल, सुरेंद्र गिल, हेलविक वांजुला एज एन ऑलराउंडर है टीम में। अब आते हैं ज़रा नेक्स्ट निकल कर क्या जो है स्टार्टिंग सेवन रह सकती है जयपुर पिंक पैंथर्स की तरफ से। तो अर्जुन देशवाल आपको देखने को मिलेंगे, लगातार तीन मैच सुपर टेन ये लगा चुके हैं, तेरह रेड पॉइंट, बारह रेड पॉइंट और उससे पहले सॉरी उसके बाद में दस रेड पॉइंट। तो पिछले मैच में दस थे, उससे पहले बारह, उससे पहले तेरह, लगातार तीन मैचेस में सुपर टेन लगाते हुए आ रहे हैं। और इनको रोकने के लिए आज कौन रहेगा उसकी बात करेंगे। सुनील कुमार इधर से कवर सेक्शन में से दो टैकल और आ, उसके बाद में यहाँ से मतलब पिछले मैच में इन्होंने चार टैकल निकाले, उससे पहले दो टैकल पॉइंट है और उससे पहले है जीरो टैकल पॉइंट। बाकी अगर दूसरे कवर की बात करें, अभिषेक है जहाँ पर, तो यहाँ थोड़ा मामला ज़्यादा एक संजीदा लग रहा है, ज़्यादा अच्छा नहीं है। आ, पिछले मैच में ज़ीरो टैकल थे, उससे पहले दो टैकल थे जिसमें कि एक सुपर टैकल आया था और उससे पहले भी ज़ीरो टैकल पॉइंट ही थे, ठीक है। तो लेफ्ट कवर सॉरी हाँ यस लेफ्ट कवर यहाँ से कुछ ज़्यादा खास नहीं है। Right cover definitely Sunil Kumar एक बहुत बेहतर खिलाड़ी है। वहीं पर अगर हम बात करें तो उसके बाद में लेफ्ट इन और राइट इन की जो हम बात करते हैं तो वहाँ पर आपको रेजा मीर बागेरी देखने को मिलते हैं। पिछले मैच में भाई तीन टैकल पॉइंट इन्होंने निकाले थे, साथ में एक सुपर टैकल भी था, उससे पहले जीरो थे और उससे पहले भी एक में चार टैकल पॉइंट्स थे जिसमें एक सुपर टैकल भी शामिल था। और वहीं पर राइट इन पर भवानी राजपूत है, डिसेंट एक बोल सकते हैं ना कि ये भी एक कवर ही दे रहे हैं अर्जुन देशवाल को। यहाँ से दो रेड, चार रेड और उससे पहले दो रेड पॉइंट, साथ में एक टैकल पॉइंट है। बहुत ज़्यादा यूज़ भी नहीं होता है, थोड़ी कमी रेड्स मिलती है भवानी राजपूत को।
बाकी अर्जुन देशवाल है, उसके अलावा अंकुश जूनियर है, पिछले तीन मैचेस बहुत अच्छे नहीं रहे इनके पोटेंशियल के मुताबिक, क्योंकि किसी के लिए भाई तीन टैकल पॉइंट बहुत ज़्यादा है, बट जब नाम आता है ना अंकुश का तो वो थोड़े से कम लगते हैं। पिछले मैच में फ्लॉप रहे थे, जीरो थे पॉइंट, उससे पहले दो और तीन टैकल पॉइंट उन्होंने निकाल रखे हैं। वहीं पर राइट कवर पर है शाहुल कुमार। आ, सीजन की शुरुआत अच्छी नहीं रही थी इनकी, बट अभी तो भाई एकदम चमक कर निकल रहे हैं, चार चार और तीन टैकल पॉइंट्स के साथ में, और उसके साथ में तीनों मैच में सॉरी दोनों पिछले दोनों मैचेस में सुपर टैकल भी इन्होंने जो किया है। तो ये अभी तक रहते हैं स्टार्टिंग सेवन जयपुर पिंक पैंथर की तरफ से, जिसमें अर्जुन देशवाल हुए, सुनील कुमार हुए, शाहुल कुमार हुए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है, एंड इवन यहाँ से अंकुश जूनियर भी है लाइन में। आ, बाकी अगर बात करें इनके बेंच प्लेयर्स की, मतलब कि समझ लो सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स जो रहने वाले हैं, आमिर मालिकी है, सीजन आठ में खेले थे, दो मैच में पाँच रेड जीरो टैकल पॉइंट्स थे, राइट रेडिंग करते हैं। उसके बाद में वी अजीत कुमार है जो अभी के लिए लेफ्ट रेडर है, बट बैठेंगे सब्स्टिट्यूट में। आ, तो यहाँ से चार रेड, नौ रेड पॉइंट, दो रेड और यहाँ से सिर्फ दो रेड पॉइंट्स थे इनके नाम। शुभम सेलके हैं, दो रेड जीरो, उससे पहले एक रेड और जीरो टैकल पॉइंट है, राइट रेडिंग करते हैं। लकी शर्मा है, खिलाए गए थे शाहुल कुमार जब आउट ऑफ फॉर्म थे, बट ये खुद आउट ऑफ फॉर्म चले गए और शाहुल कुमार फॉर्म में आ गए, तो भाई अभी के लिए सब्स्टिट्यूट में ही है, राइट कॉर्नर खेलते हैं वैसे तो। उसके बाद में लविश है जो कि राइट कवर पर है, अभिजीत मलिक जीरो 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 खाता नहीं खोला है। सुमित की बात करें सीजन आठ में पाँच मैच में चार टैकल थे, लेफ्ट कॉर्नर पर ये खेलते हैं, ठीक है। तो ये है भाई अभी के लिए हमारे जो सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी है। बाकी अगर रेस्ट ऑफ द स्क्वाड की बात की जाए तो आपको यहाँ से नवनीत देखने को मिल जाते हैं जो कि एक राइट रीडिंग करते हैं, तीन मैच में छः रेड पॉइंट्स निकाले हुए हैं। राहुल चौधरी है, बाहर बैठे अभी के लिए, तो रेडर तीन रेड पॉइंट्स जब भी ये पिछला मैच खेले थे तब थे, उससे पहले एक रेड पॉइंट, उससे पहले जीरो और उससे पहले थे इनके नाम दो रेड पॉइंट्स। आशीष की बात की जाए लगातार फ्लॉप रहे हैं, एक मैच में दो टैकल निकाले थे जिसमें कि एक उनका सुपर टैकल भी था, लेफ्ट कॉर्नर खेलते ही है। उसके बाद में शशांक के युवा कबड्डी में आठ मैच में फिफ्टी टू रेड पॉइंट्स, एक टैकल लेफ्ट कॉर्नर पर, और अक्षय सोनी है जिनका कोई भी रिकॉर्ड सच है नहीं, और ये है भाई एज अ रेडर टीम में। तो ये रहता है अभी के लिए जो कि पूरा रहता है जयपुर पिंक पैंथर्स की तरफ से स्कोर एंड सब्स्टिट्यूट एंड सब चीज़ें। हेड टू हेड की बात करें तो यहाँ पर मुकाबले टाई रहे हैं, पाँच जीते यहाँ से यूपी योद्धास ने, पाँच जीते जयपुर पिंक पैंथर्स ने, दस टोटल मैचेस हुए दोनों टीम्स के बीच में। अब देखो इस सीजन के अगर मैं मुकाबले की बात करूँ जो हुआ था बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को, जिसमें कि पैंथर्स बहुत बढ़िया तरीके से जीत गई थी 41 पॉइंट से, योद्धा सिर्फ 24 पॉइंट जो है निकाल पाए थे। जिसमें ना जयपुर की तरफ से क्या हुआ था कि अर्जुन देशवाल 12 रेड सात एक टैकल पॉइंट था, रेजा की तरफ से चार टैकल पॉइंट्स, अजीत कुमार ने चार रेड पॉइंट्स निकाले थे, अभिषेक के नाम यहाँ से तीन टैकल पॉइंट्स थे, लकी ने भाई तीन टैकल निकाले, सुनील के नाम तीन टैकल थे, अंकुश कुमार यहाँ से दो टैकल पॉइंट्स। तो डिफेंस ने बहुत बढ़िया ही काम किया था और भवानी राजपूत है सबशूट आकर दो रेड पॉइंट्स निकाल कर गए थे। वहीं यूपी योद्धास की तरफ से प्रदीप थे छह रेड, विजय मलिक तीन रेड पॉइंट और एक टैकल था, रितेश के नाम तीन टैकल थे, गुरदीप के नाम तीन टैकल थे, सुमित एक टैकल और सुरेंद्र गिल उस मैच में फ्लॉप रहे थे, सिर्फ दो रेड पॉइंट्स। नितिन पनवार के नाम जीरो और अनिल कुमार एज सब्स्टिट्यूट आकर एक रेड पॉइंट निकाल कर गए थे। बाकी ये है अब 2022 वाले मैचेस, ठीक है, नाइनटीन ऑफ नवंबर 2022 को मैच हुआ था। सीजन 9 का ये सेमीफाइनल था, जिसमें कि पैंथर्स वापस से वही एक डिफरेंस बयालीस उनतीस का डिफरेंस से जीत गई थी, जिसमें कि अगर यूपी की तरफ से बात करूँ प्रदीप चले थे, सुरेंद्र गिल वापस फ्लॉप हुए थे, आशु सिंह के 2 टैकल थे, एक सुमित एक नितेश और गुरदीप का एक भी नहीं था। जयपुर की तरफ से वापस अर्जुन देशवाल 19 रेड पॉइंट्स, रेजा के 5 थे, साहुल के 3, अंकुश के 3 टैकल, सुनील के 2, अजीत कुमार के 2 रेड पॉइंट्स और राहुल चौधरी 1 रेड और साथ में 1 टैकल पॉइंट के साथ में। तो यहाँ से बोल सकते हैं कि अर्जुन देशवाल काफ़ी अच्छा करते हैं और जो नितेश है, गुरदीप है, ये काफ़ी अच्छा करते हुए दिखते हैं, ठीक है। वहीं से जयपुर की तरफ से अंकुश, सुनील कुमार ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर करते हैं। वहीं पर यह है भाई उससे भी पहले 7 अक्टूबर और यहाँ से 11 फरवरी का स्क्रीन पॉज करके आप ज़रूर इनको जो देख सकते हो यहाँ से, जिसमें कि आपको ज़्यादा कुछ खास देखने को मिलता नहीं है। डिफेंस का बहुत बड़ा रोल रहता है जब भी दोनों टीम्स खेलती है। 4 अभिषेक के, 3 अंकुश के, 2 सुनील के थे। इसमें भी आप देखोगे भवानी राजपूत और सब्स्टिट्यूट आकर 4 रेड पॉइंट्स। उसके बाद में यहाँ भी सुरेंद्र गिल 8 रेड और साथ में 1 टैकल था। बाकी आशु, सुमित और नितेश के नाम 4 2 2 रेड, सॉरी टैकल पॉइंट्स थे। उससे पहले आ जाते हैं सीधा हुए अब की मैचअप्स के ऊपर, कौन किसके ऊपर आज जो है भारी पड़ सकता है। तो यहाँ से अर्जुन देशवाल और भवानी राजपूत, ठीक है, सुमित और आशु सिंह इनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी यहाँ से नितेश कुमार है, क्योंकि दोनों ही राइट रेडर्स हैं, अर्जुन देशवाल भी और भवानी राजपूत भी। तो यहाँ से जो कि लेफ्ट कॉर्नर है और लेफ्ट, लेफ्ट कॉर्नर और राइट कवर पर जो खिलाड़ी है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं राइट रेडर्स के लिए, और साथ में नितेश कुमार भी रहेंगे डैश करने के लिए। उसके बाद में अजीत कुमार जो कि एक लेफ्ट रेडर है, तो इनके लिए राइट कॉर्नर और साथ में लेफ्ट कवर, ठीक है, right corner plus left cover उनके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं नितेश कुमार और हरिंदर कुमार। बट यहाँ से वी अजीत कुमार है, सब्स्टिट्यूट आएंगे, ध्यान रखना। उसके बाद में शिवम चौधरी और महिपाल जो है वो लेफ्ट रेडर है, तो इस वजह से साहुल कुमार और रेजा मीर बागेरी यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे और साथ में अंकुश को भी काउंट करना। बट ये दोनों ज़्यादा बड़ा रोल प्ले करेंगे अगर इन दोनों को आउट करना है, शिवम चौधरी और महिपाल को। और वहीं पर गगन गावड़ा जो है वो एक राइट रेडर, राइट रेडर है, तो फिर अंकुश जूनियर और सुनील कुमार का यहाँ से जो रोल है वो बढ़ जाता है, साहुल यहाँ से आ जाता है डैश करने के लिए, ठीक है। तो ये है अभी के लिए जो हमारे की मैचअप्स बनने वाले हैं। उसके अलावा टीम की बात करें तो टीम में मैंने सुमित को रखा है। टीम जो है पूरी की पूरी भाई किसके फेवर में, टीम पूरी की पूरी बनाई है हमने जयपुर के फेवर में, क्योंकि उन्हीं के जीतने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो सुमित यहाँ से है और उसके बाद में मेरे पास में महिपाल, बाकी शाहुल कुमार, अंकुश जूनियर, रेजा मीर बागेरी, सुनील कुमार और यहाँ से एकमात्र रेडर है अर्जुन देशवाल। तो मेनली जो मेन मेन प्लेयर्स थे जयपुर की तरफ से सारे पिक किए और यहाँ से महिपाल के ऊपर रिस्क लिया। सुमित एक जैसा मैं बोला कि इररेस्पेक्टिव पिछले 2 मैच में फ्लॉप रहे, बट डेफिनेटली इंपॉर्टेंट तो बनता है। तो कैप्टन देशवाल, वाइस कैप्टन के सुनील कुमार को, वाइस कैप्टन के लिए आपके पास में ऑप्शन है साहुल कुमार को भी आप यहाँ से वाइस कैप्टन कर सकते हो, एंड इवन अंकुश जूनियर भी एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है। तो ये है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ तो फटाफट से कर लो। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।